Hi everyone, welcome back to my channel. मेरा नाम Preet Tiwari है और आज मैं आप लोग को बताऊंगी प्राइमर से रिलेटेड ऑल चीज़ें, जो भी लोग इस प्राइमर को लगाते हैं या नहीं लगाते, इसके फ़ायदे नुकसान सब कुछ इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो चैनल पर नए हो तो अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो होने वाली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। जो भी Beauty parlour course सीख रहे हैं, Makeup से रिलेटेड बारीकियाँ जानना चाहते हैं, स्टेप बाय स्टेप मेरे चैनल पर अपलोड होते रहती हैं। Makeup, Beauty parlour course से रिलेटेड Makeup की एक एक चीज़ की बारीकियाँ जो होती है सब कुछ बताती हूँ मैं अपने चैनल पे। तो चैनल को कीजिए सब्सक्राइब, लाइक कर दीजिए वीडियो को, क्योंकि वीडियो होने वाली काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, एंड तक देखिएगा, क्योंकि एक एक पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक एक चीज़ जो मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ यहाँ पे प्राइमर से रिलेटेड। इससे पहले मैंने बताया था कि CTM कैसे करना चाहिए, CTM करने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। CTM के बारे में तो सभी बताते हैं, बट ऑल स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, ऑयली स्किन पे, ड्राई स्किन पे, नॉर्मल स्किन पे, सेंसिटिव स्किन पे कैसे Makeup करना, कैसे CTM करना चाहिए, A to Z चीज़ें मैंने CTM के बारे में क्लियर कर दी है। तो जाके वीडियो जल्दी देख लीजिएगा। अगर आपने वीडियो नहीं देखी है तो आई बटन पे क्लिक करके वीडियो को जल्दी से देख लीजिए। इसी तरीके की Beauty parlour course से रिलेटेड वीडियोज आपको डे बाय डे मेरे चैनल पर मिलते रहेंगे। तो आज हम लोग बात करेंगे प्राइमर के बारे में। अक्सर औरतों को Makeup करना बहुत ज़्यादा पसंद होता है, इसीलिए तो वो मार्केट जाके इतनी महंगी महंगी चीज़ें Makeup से रिलेटेड ख़रीदती हैं। तो डियर, Makeup तो आप ख़रीदते हो, लेकिन जो भी Makeup के प्रोडक्ट बहुत महंगे महंगे यूज़ करते हैं, लेकिन प्राइमर को स्किप कर देते हैं। तो डियर, आपके Makeup का प्रोडक्ट जो कितना भी महंगा Makeup प्रोडक्ट लगा लो, लेकिन अगर आप प्राइमर नहीं लगा रहे हो तो आपको जो फ्लॉलेस लुक चाहिए Makeup में वो नहीं मिलेगा। एंड जो आपकी Makeup की ब्लेंडिंग होती है, जो आपकी स्किन पे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आते हैं Makeup को लेके, जैसे कि औरतों को Makeup करना बहुत पसंद होता है, तभी तो वो मार्केट जाके इतनी महंगी महंगी प्रोडक्ट्स लेकर आती हैं, लेकिन जब Makeup करने के बाद उनको वो रिजल्ट नहीं मिल पाता है जो कि होना चाहिए, तो वो मायूस हो जाती है एंड सोचती है कि मैं Makeup किए बिना ज़्यादा अच्छी लग रही थी। Makeup करना अच्छी बात है, लेकिन Makeup को सही तरीके से करना आना ज़रूरी होता है। तो Makeup को सही तरीके से करना, जिसको भी Makeup करना पसंद है, ऑलमोस्ट औरतों को Makeup करना पसंद होता है। किसी क्यों नहीं पसंद होगा? क्योंकि Makeup करने के बाद से हमारा स्किन जो ग्लो करता है, शाइन करता है, कौन नहीं चाहता ऐसा स्किन। वैसे मैं स्किन केयर से रिलेटेड ऐसी वीडियोस लेकर आते रहती हूँ। अगर आपको डेली वे में Makeup नहीं कर सकते हो तो स्किन केयर से रिलेटेड और भी वीडियोज़ हैं जो कि आपके स्किन को without makeup glowing, soft, smooth and चमकदार बनाते हैं। अमेजिंग हैक्स होते हैं जो कि आपके घरों में मिलता है, कोई भी बाहर जाके प्रोडक्ट नहीं खरीदना होता, बहुत ही सस्ते में आप अपनी स्किन को ग्लोइंग, सॉफ्ट, स्मूथ बना सकते हो। लेकिन हम यहाँ पे बात कर रहे हैं प्राइमर की एंड Makeup की। तो Makeup करने के लिए आपको जो भी औरतें प्राइमर को स्किप कर देती हैं, प्राइमर को ख़रीदना ज़रूरी नहीं समझती, आज ये वीडियो उन लोगों के लिए है। और प्राइमर के क्या क्या फ़ायदे हैं, क्या चीज़ें करना है, किस वजह से आपका Makeup काला पड़ता है, A to Z चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो रही हैं। तो फिर से बोल रही हूँ, वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को एंड तक वॉच कीजिएगा, ठीक है।
तो जो प्राइमर होता है, आप जब भी CTM कर लिया आपने, प्राइमर लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। प्राइमर जब आप लगाते हो तो आपकी जो ओपन पोर्स होते हैं नोज के पास, यहाँ पे फोरहेड पे, यहाँ पे जैसे ठोड़ी पे, वो जो ओपन पोर्स होते हैं वहाँ से जो ऑयल निकलता है वो आपके फाउंडेशन के साथ मिक्स होता है एंड आपका Makeup जो होता है वो ग्रे पड़ने लग जाता है, काला दिखने लग जाता है। जो Makeup लुक आपको चाहिए होता है वो नहीं मिल पाता है, वो सिर्फ एक प्राइमर को स्किप करने की वजह से। तो आप प्राइमर ज़रूर लगाइए Makeup में, ओके। ये तो बात होगी आपकी Makeup को काला करना, काला Makeup काला क्यों होता है। CTM को स्किप कर देते हो, प्राइमर को स्किप कर देते हो, जिसकी वजह से आपका Makeup जो आपकी स्किन का ऑयल निकलता है वो फाउंडेशन के साथ, कंसीलर के साथ ऑक्सीडाइड होता है एंड वो आपके Makeup को ब्लैक कर देता है। तो इस सारे स्टेप बहुत ज़रूरी हैं, स्टेप बाय स्टेप बता रही हूँ, पूरी वीडियो ध्यान से देखा कीजिए, पीछे की वीडियोज़ भी जाके देखिए, पार्लर से रिलेटेड और वीडियोज़ आपको मिल जाएंगे यहाँ पे। तो पहला तो मैंने बता दिया आपको कि अगर आपने प्राइमर नहीं लगाया, उसके बाद आपने डायरेक्ट फाउंडेशन लगा दिया तो क्या प्रॉब्लम आ सकती है। ऑयल और फाउंडेशन मिक्स होता है जिसकी वजह से आपका Makeup काला पड़ जाता है। और बात आती है, बहुत सी औरतों को ये डर सताते रहता है कि कहीं हमारा Makeup करने की वजह से स्किन ना ख़राब हो जाए। तो बिल्कुल ख़राब हो जाएगा अगर आप Makeup सही तरीके से नहीं करोगे, तो जो भी टिप्स हैं, रूल्स हैं Makeup में जो होता है स्टेप बाय स्टेप उसको फॉलो नहीं करोगे और डे बाय डे आप Makeup कर रहे हो तो आपका स्किन ये 100% है कि ख़राब हो जाएगा। तो मैं ये नहीं कह रही कि Makeup नहीं करना चाहिए, Makeup करो लेकिन सही तरीके से करो, ओके। तो Makeup जैसे आपका स्किन क्यों ख़राब होता है, क्योंकि आपने डायरेक्ट मॉइस्चराइज़र भी नहीं लगाया, प्राइमर भी नहीं लगाया, CTM नहीं किया स्किन का और फाउंडेशन अप्लाई कर दिया, कंसीलर अप्लाई कर दिया, तो वो क्या होता है, केमिकल होता है। वो हार्ड केमिकल आपकी स्किन के पोर्स में अंदर जाते हैं, जिसकी वजह से आपका फेस भी काला पड़ने लग जाता है, डल होने लग जाता है। तो हम लोग सोचते हैं इसमें Makeup की गलती है, हमने Makeup किया इस वजह से हमारा स्किन ख़राब हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, आपने Makeup सही तरीके से नहीं किया, इस वजह से आपका स्किन ख़राब हो रहा है। तो आपको अपने makeup प्रोडक्ट्स एंड स्किन के बीच में एक लेयर बनानी ज़रूरी होती है। वो लेयर कैसे बनता है? वो लेयर बनता है प्राइमर से। ये हुडा ब्यूटी का प्राइमर है, आप कोई भी कंपनी का प्राइमर लीजिए, लेकिन प्राइमर लगाइए Makeup से पहले, ओके। तो आपको जब भी आपने CTM कर लिया, अपने स्किन पे प्राइमर लगाइए, उसको 2 मिनट छोड़िए, वो आपकी स्किन पे एक लेयर बनाएगा, आपके ओपन पोर्स को हाइड करेगा और काफ़ी अच्छा सॉफ्ट स्किन को बना देता है। इसके बाद आप फाउंडेशन अप्लाई करते हो तो आपके ओपन पोर्स में नहीं जाता है, कंसीलर अप्लाई करते हो और वो आपके ओपन पोर्स में नहीं जाता है। आपने प्राइमर लगा लिया है, उसके बाद आप कंसीलर फाउंडेशन अप्लाई कर रहे हो तो वो दोनों आपस में मिक्स नहीं होंगे आपके स्किन के ऑयल के साथ और आपका Makeup ब्लैक नहीं पड़ेगा। और सबसे अच्छी बात, आपके स्किन और ये हार्ड केमिकल्स के बीच में एक लेयर बनी है जिससे कि आपकी स्किन को भी हार्म नहीं होगा, आपका स्किन काला नहीं पड़ेगा, आपका स्किन ख़राब नहीं होगा Makeup करने से।
तो ये बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं। Makeup जो भी चीज़ें मैं बताती हूँ, CTM के बारे में भी मैंने बताया है, उसकी वीडियो भी ज़रूर चेक कीजिएगा एक बार, स्टेप बाय स्टेप सारी वीडियो चेक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर कीजिए ये वीडियोज़। ओके, तो ये बात होगी हमारे स्किन क्यों ख़राब हो जाता है Makeup करने से, ये भी क्लियर हो गया यहाँ पे। अब बारी आती है पिंपल वाली स्किन, जिनकी स्किन बहुत ऑयली है, पिंपल आता है और वो लोग Makeup करते हैं, वो लोग सोचते हैं हम लोग Makeup करेंगे तो हमारी स्किन पे और ज़्यादा पिंपल आएगा, जिसके वजह से हमारा स्किन और ज़्यादा ख़राब हो जाएगा, एक्ने की प्रॉब्लम हो जाती है। वो भी ज़रूरी है प्राइमर। आपने प्राइमर लगाया, आपका जो नेचुरल टेक्सचर है स्किन का, आपका ऑयल है, वो इसने ब्लॉक किया आपके ओपन पोर्स के साथ, एंड उसके बाद आपने प्रोडक्ट अप्लाई किया, वो प्रोडक्ट आपकी स्किन के ऑयल के साथ मिक्स नहीं होगा और आपका जो पिंपल्स का प्रॉब्लम है वो भी काफ़ी हद तक हाइड हो जाएगा। ओके, तो ये भी क्लियर हो गया डियर कि आपका जो पिंपल्स आता है वो क्यों आता है और पिंपल वाली स्किन पे CTM कैसे करना चाहिए वो भी मैंने बताया है उस वीडियो में, तो आप जाके उसको चेकआउट कीजिएगा। बार बार बोल रही हूँ, जाके चेकआउट कीजिएगा, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना है। अगर आप Makeup अच्छे से सीखना चाहते हो, Makeup में सीरियस हो, कोई आपकी Makeup की बुराई ना करे, तो सारे स्टेप फॉलो कीजिए। एक एक चीज़ इसीलिए बता रही हूँ, CTM के लिए अलग से वीडियो बनाई है, प्राइमर के लिए अलग से वीडियो बना रही हूँ कि प्राइमर लगाने से क्या होता है। और सेंसिटिव स्किन वाले, जिनकी स्किन Makeup करने के बाद से आपने अक्सर देखा होगा, जब हम लोग Makeup कर लेते हैं और जब वॉश करते हैं Makeup को, तो हमारे माउथ के around, eyes under eyes के नीचे पपड़ी सी जम जाती है, ब्लैकनेस आ जाता है। ये किसके साथ होता है? ये सेंसिटिव स्किन वालों के साथ होता है। तो सेंसिटिव स्किन वाले और ड्राई स्किन वाले सोचते हैं कि मेरे स्किन पे तो पसीना आता ही नहीं है एंड मेरी स्किन तो ऑलरेडी ड्राई है, तो प्राइमर की क्या ज़रूरत है। लेकिन ऐसा नहीं है डियर, आपकी स्किन सेंसिटिव है, ऑलरेडी ड्राई है, सेंसिटिव है, तो आप लोग को तो सबसे ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। आपकी स्किन पे पपड़ी आ रही है, ऑयली स्किन वालों पे नहीं आ रही है। ओके, तो आपको प्राइमर बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है, आपको प्राइमर बिल्कुल लगाना है, जिससे कि आप, और जहाँ पे पपड़ी की प्रॉब्लम हो जाती है, आपकी स्किन बहुत ड्राई हो जाती है, खिंची खिंची हो जाती है, उन लोगों को तो Makeup करने से पहले CTM भी अच्छे से करना है, मॉइस्चराइज़र भर भर के लगाना है स्किन में। और ऑयली स्किन वाले थोड़ा कम भी लगाएंगे चलेगा, बट ड्राई स्किन और सेंसिटिव स्किन वालों को मॉइस्चराइज़र बहुत अच्छे से लगाना है। 2-4 मिनट छोड़ देना है मॉइस्चराइज़र की थोड़ी सी मोटी लेयर बना के, जाकि ताकि वो स्किन के अंदर अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए। उसके बाद आपको लेयर भी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लगानी है प्राइमर की, प्राइमर भी थोड़ी ज़्यादा मात्रा में लगाओगे जिससे कि आपका जो भी एरिया इफ़ेक्ट करता है Makeup करने के बाद से वो अच्छे से हाइड हो जाए, अच्छी से लेयर बन जाए। जब आप Makeup करो तो आपके जो इफ़ेक्टिव पार्ट है उस पर Makeup असर ना दिखा पाए, उसके लिए आपको प्राइमर थोड़ा ज़्यादा लेना है, अपने पूरे फेस पे अप्लाई करना है। उसके बाद आप फाउंडेशन अप्लाई करो, कंसीलर अप्लाई करो, कोई भी केमिकल अपने फेस पे अप्लाई करो, वो काफ़ी हद तक रोक लेता है प्राइमर, जिससे कि आपकी स्किन में कोई इफ़ेक्ट नहीं आता है। और Makeup जब आप कर लेते हो और जब आपको Makeup रिमूव करना होता है तो Makeup रिमूवर से आपने Makeup रिमूव कर लिया। अगर आपको Makeup रिमूवर नहीं लगाना है, अगर आपके पास Makeup रिमूवर नहीं है, उसके लिए भी वीडियो डाली हुई है कि विदाउट Makeup रिमूवर के आप घर पे Makeup कैसे रिमूव करोगे। एंड Makeup करने के बाद जो स्किन में प्रॉब्लम आती है, स्किन खिंची खिंची हो जाती है या फिर ड्राइनेस आती है, ब्लैकनेस दिखता है, उसको कैसे ठीक करोगे, उसके लिए भी वीडियो डाली हुई है। तो आप जब Makeup रिमूव कर लेते हो तो डियर आप अपनी आपका जो स्किन केयर रूटीन है, जैसे कि टोनर, मॉइस्चराइज़र, स्किन को अच्छे से क्लीन करना, वो ज़रूरी है। और लास्ट में सोने से पहले अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाइए, मॉइस्चराइज़र नहीं लगाना है। नारियल तेल आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। नारियल तेल आपकी स्किन के डर्ट को, डेड स्किन को और जो आपका सांवलापन होता है उसको, और जो स्किन अनइवन दिखती है उन सभी चीज़ों को रिमूव करता है, स्किन को हेल्दी बनाता है, आपके हेयर को भी हेल्दी बनाता है। बट यहाँ पे स्किन की बात हो रही है तो आप मॉइस्चराइज़र वगैरह सब कुछ साइड में रख दीजिए। Makeup उतारा आपने, अच्छे से फेस को क्लीन किया कोई भी फेस वॉश से, उसके बाद आप नारियल तेल थोड़ा अच्छे से ज़्यादा मात्रा में लेके, अगर पॉसिबल हो तो विटामिन ई की कैप्सूल उसमें डाल दीजिएगा, उससे अच्छे से स्किन पे मसाज कीजिए। इस तरीके से आप अगर आप skin care routine, skin care अपनाओगे अपने डेली वे में तो आपका जो स्किन है वो ख़राब नहीं होगा, आप कितना भी हार्ड Makeup लगा लो। ओके, तो आप जब Makeup रिमूव कर लेते हो तो आपको नारियल तेल में विटामिन ई की कैप्सूल, अगर विटामिन ई की कैप्सूल नहीं है तो आप खाली नारियल तेल भी अप्लाई कर सकते हो, लेकिन विटामिन ई की कैप्सूल लगा डाल दोगे तो आपकी स्किन की जो एजिंग होती है, आपकी स्किन पे जो भी Makeup की वजह से हार्म पहुंचा होगा वो रिमूव हो जाएगा और आपकी स्किन एकदम सॉफ्ट स्मूथ ग्लोइंग होगी जब आप सुबह उठोगे ये ऑयल करने के बाद से। तो I hope कि आज की जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो पसंद आई हो, हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि सबके पास ये वीडियो जा पाए और जो भी प्रॉब्लम्स आती हैं Makeup से रिलेटेड उनको ना आए और Makeup करने से लोग डरे नहीं, बस Makeup को सही तरीके से करें। Makeup सही तरीके से कैसे करना चाहिए, प्राइमर के फ़ायदे नुकसान आज की वीडियो में क्लियर हो गया है। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में Beauty parlour course से रिलेटेड वीडियोज़ लेके। चैनल को सब्सक्राइब कर लिया ना, नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। सेकंड चैनल पे जाइए, सिलाई से रिलेटेड कोई भी वीडियो चाहिए, मेरा Vlog वीडियो चाहिए तो कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं नेक्स्ट टाइम वो वीडियो जरूर लेके आऊँगी। Thanks for watching, love you all, take care, bye bye.